नमस्कार, Market Times TV में आपका स्वागत है, मैं हूँ सुरेश मंचंदा बीते लगभग यूं कहें के दो-तीन महीने से जो लेसुन की कीमतों के अंदर में इजाफा देखने को मिल रहा है वो इजाफा अभी फिलहाल कॉंटिनिशन में रहेगा, यानि की अभी तेजी बरकरार रहेगी Market Times TV की जो रिसर्च है, उसके मताबिक करीब करीब 50 रूपए से लेकर के 75 रूपए प्रति किलो तक की तेजी अभी और इसमें देखने को मिल सकती है अब इसकी अगर वजय के पीछे जाया जाये, तो वजय क्या है? फिलहाल अंतरास्ट्रिय बजारों से, विदेशी बजारों से डिमांट जवर्दस्त बनी हुई है आपको बता दूँ कि पिछले 6 महीने में, पिछले 6 महीने में रिकोर्ड स्थर पर, अब तक का जो रिकोर्ड स्थर है, उस रिकोर्ड स्थर के उपर पे विदेशों के अंदर लैसून का निर्यात किया गया है, भारत से हाला कि चाइना लैसून का निर्यात कर रहा था, लेकिन उसकी जो सप्लाई चेन है, चाइना की, वो तूट गई, जिसके बाद जो बायर था, विदेशी, वो उसने रुख किया भारत की तरफ, और पिछले 6 महीने के अंदर में, 60,000 मिट्रिक टन, 60,000 मिट्रिक टन का एक्स सर्च कहती है, उसके मताबिक आने वाले 5 से लेकर के और 10 दिन के बीच के अंदर में, 50 रुपए से लेकर के, 75 रुपए प्रती किलो तक का इजाफा और देखने को मिल सकता है, जानकारी ये भी है, कि मद्यपरदेश की जो किसान है, उन्होंने हाला कि माल रोकना शुरू कि क्या है, माल रोक रहे हैं, आप देखेंगे, अब्जर्व भी करेंगे कि जो मंडियों के अंदर जो माल आ रहा है, वो माल कच्चा आ रहा है, और साथ ही वो अभी पूरी तरह से पका भी नहीं हुआ है, जो एक्सपोर्ट क्वालिटी का जो माल है, वो ट्रेडर पहले ही छ कल रहा है, तो पीछे जो माल बच गया, तो उसकी भी जो शोटेज है, वो कही न कहीं माजार के अंदर में बंती भी दिखाई दे रही है, आजादपूर मंडी का तो यह हल है, कि जितना भी माल आजादपूर मंडी के अंदर में पहुंच रहा है, वो हाथों हाथ बिक भी आए जो इस समय पर सिनेरियों बने हुए है दोसो सवा दोसो धाइसो रुपे के अंदर में जो माल भिक्रा है अभी पांच से साथ दिन के अंदर में और इजाफा देखने को मिल सकता है तेजी लगतार बरकरार रह सकती है साथ हजार टन मिट्रिक टन लैसुन बहार जा चुका है और तकरीबन तकरीबन अगले तीन महीने के अंदर में 20 से 30 हजार मिट्रिक टन लैसुन और बहार जाने के संभावना है आप कहीं मत जाएए देखते रहिए Market Times TV क्योंकि खबरों का सिलसला लगतार जारी है